हेलो दोस्तों, तो कैसे आप लोग? I hope कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अपने अपने एग्जाम की तैयारी बहुत ही अच्छे से कर रहे होंगे। तो दोस्तों आज की क्लास में हम लोग स्टडी करने वाले हैं लेक्चर 2। आज हम लेक्चर 2 के बारे में पढ़ेंगे। लेक्चर 2 में मेरा आता है प्रकाश के अपवर्तन के नियम, उसके नियम के बारे में आज हम लोग स्टडी करेंगे। इससे पहले वाला क्लास में हम लोग क्या किए थे? इससे पहले वाला क्लास में हम लोग प्रकाश के अपवर्तन के बारे में देखे थे, प्रकाश के अपवर्तन किसे कहते हैं और इसके बारे में हम लोग कुछ कुछ डिस्कशन किए थे, उसको समझे थे कि इसको एग्जाम में किस तरह लिखना है अगर आ जाए तो 2 मार्क में। सारा डिस्कशन हम लोग कर चुके थे। अगर आप वो क्लास अटेंड नहीं किए हैं तो जाके अटेंड जरूर कर ले, वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अदरवाइज ना मिले तो प्लेलिस्ट में जाके जरूर देख लोगे, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। और छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अभी तक चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लोगे ताकि हम अगला वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। तो चलिए आज क्लास में हम लोग स्टडी करने वाले हैं कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं और उनके नियमों को लिखें। एग्जाम में आपको इसी तरह का क्वेश्चन होगा, आपको same to same question exam में इसी तरह का मिलेगा 2 मार्क में अगर पूछा तो। क्लियर है? तो अगर क्वेश्चन पूछेगा तो सिर्फ कहेगा आपको कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं, उनके नियमों को लिखे। क्लियर है? इस तरह क्वेश्चन रहेगा। अगर ऑब्जेक्टिव में पूछा जाएगा तो सिर्फ बोलेगा प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं, तो ऑप्शन में लिखेगा 2 3 4 5, तो आपको 2 लगाना है क्योंकि प्रकाश के अपवर्तन के 2 नियम होते हैं एंड उस नियम को आज हम लोग अच्छे से स्टडी करेंगे काफ़ी अच्छे से। ठीक है, तो वीडियो को स्किप नहीं करिएगा वरना आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगी। तो चलिए देर किस बात की है, सबसे पहले हम लोग समझते हैं प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं। प्रकाश के परावर्तन के बारे में हम लोग पहले ही डिस्कशन कर चुके हैं, हम लोग पहले चैप्टर में है ना काफ़ी डिटेल में पढ़ा था भाई। अगर वो भी नहीं देखें प्रकाश के परावर्तन के बारे में तो उसका सारा लेक्चर क्लियर हो चुका है, पूरा चैप्टर इन हो गया, वो जाके जरूर देख लोगे। ठीक है, देख लोगे। यहाँ ध्यान दीजिए, मैंने लिखा है कि प्रकाश के अपवर्तन के कितने नियम होते हैं। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव पूछे तो आपको बता देना 2 नियम होते हैं, और अगर आपसे पूछे उनके नियम को लिखे या फिर उल्लेख करे या उनके नियम को समझाए, जैसा भी क्वेश्चन रहेगा आपको लिखना यही आंसर है, बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। क्लियर है? तो सबसे पहले मैंने लिखा है यहाँ पे प्रकाश के अपवर्तन के 2 नियम होते हैं। कितने नियम होते हैं बाबू? 2 नियम। देखिए प्रकाश के परावर्तन के भी 2 नियम होते हैं और प्रकाश के अपवर्तन के भी 2 नियम होते हैं, तो कंफ्यूज यहाँ पे होना नहीं है, दोनों का नियम 2 ही है। तो उसके बारे में हम लोग पहले स्टडी किए थे, प्रकाश के परावर्तन के 2 नियम होते हैं, उसके बारे में काफी डिटेल में पढ़े थे। अगर वो भी पढ़ना चाहते हैं तो वीडियो का लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, अदरवाइज अगर ना मिले तो प्ले लिस्ट में जाकर जरूर देख लोगे। तो सबसे पहले मैंने बात किया कि प्रकाश के अपवर्तन के 2 नियम होते हैं। पहला नियम को पहले समझते हैं, पहले नियम को अच्छे से देखिएगा, इसको ऐसे ही लिखना है जैसे मैंने लिखा है, ठीक है, बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है। ठीक है, तो यहाँ ध्यान दीजिए, मैंने लिखा है कि आपतन कोण की जया, मेरा पहला नियम काम कर रहा है यहाँ पे, पहला नियम को मैंने डिफाइन कर रहा हूँ। ठीक है, आपतन कोण की जया, जिसे हम साइन से जया को क्या करते हैं, साइन से इंडिकेट करते हैं। क्लियर है? और अपवर्तन कोण की जया, जिसे हम साइन से इसको भी इंडिकेट करते हैं, तो जया को क्या करते हैं, साइन से इंडिकेट करते हैं। मतलब आपतन कोण की जया और अपवर्तन कोण की जया का अनुपात नियतांक रहता है, मतलब नियत रहता है, कांस्टेंट रहता है। ये मेरा पहला नियम हुआ। क्या समझे? मतलब क्या है? प्रकाश के अपवर्तन का नियम, पहला नियम कहता है कि आपतन कोण की जया और अपवर्तन कोण की जया का जो अनुपात होता है वो क्या होता है, नियत रहता है, कांस्टेंट रहता है, नियतांक रहता है, वो चेंज नहीं होता है। वही मेरा पहला नियम होता है। क्लियर है? तो उसे हम किस तरह लिखते हैं, उसे लिखते हैं साइन आई, ये हुआ मेरा आपतन कोण की जया, एन अपवर्तन कोण की जया का अनुपात, ये क्या अनुपात है ना, का अनुपात हमेशा क्या होता है, नियतांक रहता है। तो इसे हम sine I divided by sine R बराबर हम लोग एन से लिखते हैं। तो एन बराबर बोल सकते हो कि sine I divided by sine R, इस तरह आप बोल सकते हैं। अब यहाँ पे साइन की जगह, यहाँ पे आई क्या है, तो यहाँ जहाँ पे लिखिएगा आप नीचे में, मेरे को जगह नहीं थी तो मैंने यहाँ पे लिखा, ठीक है। जहाँ आई जो है मेरा आपतन कोण है, क्या बाबू रे, आपतन कोण। इसके बारे में मैंने पहले ही कल काफ़ी डिटेल्स में डिस्कशन कर चुका हूँ कि ये आई कहाँ से आ रहा है, आर कहाँ से आ रहा है। अगर वो वीडियो नहीं देखे तो भाई जाके जरूर देख लो, क्लास को जरूर अटेंड करो, पूरा अटेंड किया करो, ठीक है। तो मैंने पहले ही कल बताया था कि आई क्या है मेरा आपतन कोण है और आर क्या है मेरा अपवर्तन कोण है। इसके बारे में मैंने पहले डिस्कशन कल किया था, क्लियर है। एंड यहाँ पे एन जो है वो क्या है, अपवर्तनांक है। इसके बाद वाला क्लास में हम लोग अपवर्तनांक के बारे में काफ़ी डिटेल्स में पढ़ेंगे कि अपवर्तनांक एक्चुअली क्या होता है, उसके बारे में काफ़ी डिटेल्स में स्टडी करेंगे। इसलिए अभी हम स्टडी नहीं कराएंगे इसके बारे में, क्योंकि अगर इसके बारे में लेक्चर दे दूं तो ये मेरा वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। इसलिए मैं वीडियो को क्या करता हूँ, काफ़ी शॉर्ट बनाता हूँ, छोटा वीडियो बनाता हूँ कि आपको क्वेश्चन आंसर भी हो जाए, समझ भी जाए, आपका नोट्स भी धीरे धीरे तैयार होता रहे। क्लास को छोटा करना है इसलिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं बता पा रहा हूँ, लेकिन अगले क्लास में हम लोग पढ़ेंगे अपवर्तनांक के बारे में, क्लियर है। तो अभी मैं ये इसके बारे में डिस्कशन नहीं करूँगा, ये अपवर्तनांक क्या है, किसे कहते हैं, क्या है, कुछ भी डिस्कशन नहीं करूंगा। बस आप याद रखोगे कि एन को हम लोग क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। हम लोग अगले क्लास में इसको डिस्कशन करेंगे। बाय the way, जिस टाइम आप क्लास देख रहे होंगे, ये वीडियो देख रहे होंगे, हो सकता है ये वीडियो बना भी दिया होगा, तो प्लेलिस्ट में जाके एक बार झांक लेना, क्या देख लेना। और यहाँ पे एक स्टार मार के मैंने बात लिखा है कि इसको स्नेल का नियम भी कहा जाता है। क्या कहते हैं, स्नेल का नियम भी कहा जाता है। तो अगर आपसे पूछे कि स्नेल का नियम से आप क्या समझते हैं, स्नेल का नियम कितने नियम है, स्नेल के कितने नियम होते हैं, तो आपको सीधा याद रखना है कि मतलब यही है, प्रकाश का अपवर्तनों के हम लोग क्या कहते हैं, स्नेल का नियम कहते हैं। प्रकाश के अपवर्तन के नियम को ही हम क्या कहते हैं, स्नेल का नियम भी कहते हैं। ये चीज़ आप याद रखिएगा, क्या समझे। तो ऑब्जेक्टिव में अगर पूछे स्नेल के नियम कितने होते हैं तो दो ही लगाना है। अभी स्नेल को ये वैज्ञानिक का नाम है, क्लियर है, तो आप याद रखिएगा। तो अगर आपसे पूछे प्रकाश का अपवर्तन के नियम कितने होते हैं या फिर स्नेल के कितने नियम होते हैं, तो दोनों दो ही होते हैं, क्योंकि दोनों एक ही चीज़ है, बस नाम अलग अलग है, क्लियर है। ये छोटा सा कंसेप्ट आपको बताना था, इसलिए मैं स्टार मार्क के नीचे में लिख दिया था, ऊपर में मैं लिखना भूल गया था इसलिए मैं यहाँ पे लिख दिया। इसको आप ऊपर में लिख सकते हैं, इसके डैश मार के ऐसे ब्रैकेट दे दोगे और लिख दोगे स्नेल का नियम भी कहा जाता है, ठीक है।
तो ये हुआ मेरा पहला नियम कि आपतन कोण की ज्या और अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात जो होता है वो नियतांक रहता है, नियत रहता है। उसे हम क्या कहते हैं, पहला नियम, प्रकाश के अपवर्तन का पहला नियम कहते हैं। जैसे अगर आपको ये डिफिनीशन नहीं भी याद है, अगर डिफिनीशन नहीं भी याद है तो आप सिर्फ इतना लिख दोगे ना तो आपका एक नंबर भी नहीं काटेगा। मतलब अब पहला नियम इस तरह भी अगर बाय the way आपको ये चीज़ नहीं याद रहता है तो पहला लिखोगे पहला नियम और ये लिख दो और उसके बारे में बताइए आई क्या, आर क्या, एन क्या, आपका एक नंबर नहीं कटेगा। मतलब पहला नियम हो गया कंप्लीट। तो इस तरह से आप लोग पहला नियम लिखेंगे, प्रकाश के अपवर्तन के पहले नियम को समझ लिए। अब हम लोग चलते हैं दूसरे नियम की तरफ। इसे नोट करना है तो नोट कर सकते हो। बाय the way मैं PDF provide करता रहता हूँ, आप मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, मैं नंबर जो है कॉन्टैक्ट नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर वहाँ से ना मिले तो आप जाके अबाउटनेस में भी जाके चेक कर सकते हैं, वहाँ से मेरे को मैसेज कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, सब चीज़ पे आप पे मैसेज कर सकते हैं। मैं आपको व्हाट्सएप के जरिए PDF इसका सेंड कर दूंगा नोट्स का। बाय the way आप भी धीरे धीरे नोट्स बनाते रहे, आपको भी स्टडी करनी है, ठीक है। तो लिखने से क्या होता है, दिमाग में बैठता है, सीधा हाथ कनेक्शन रहता है दिमाग से, क्लियर है। तो इसे नोट करें। बाद में हम लोग चलते हैं दूसरे नियम की तरफ। आइए यहाँ देखिए, ठीक है, यहाँ मैंने दूसरे नियम को लिखा है और उसको समझाने की मैं कोशिश आपको कर रहा हूँ, ठीक है। अगर आपके एग्जाम में पूछे तो आपको दोनों नियम लिखना है, अधूरा काम नहीं करना है, अधूरा काम कभी मत करो, ठीक है। जो भी काम करना है पूरा करो, पूरी तरीके से करो, अच्छे से करो, लेकिन पूरी तरीके से करो, धीरे करो लेकिन पूरी तरीके से करो, क्योंकि आपको पूरा काम करने का नंबर पूरा मिलता है, है ना। मतलब पूरा काम करेगा तभी नंबर पूरा मिलेगा ना। तो यहाँ ध्यान दीजिए, मैंने दूसरे नियम को लिखा है कि आपतित किरण, ये आपतित किरण क्या है मैं पहले ही कल चर्चा किया था, लेकिन थोड़ा सा मैं अभी आपको बताऊंगा। एवं अपवर्तित किरण तथा आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। ये मेरा दूसरा नियम है प्रकाश के अपवर्तन का। मतलब क्या है देखिए, और यहाँ एक स्टार मारा, पहले इसको समझ लीजिए। यहाँ पहले माध्यम को सघन और दूसरे माध्यम को विरल कहा जाता है। ये क्या है देखिए, यह माध्यम कल मैंने आपको डिस्कशन किया था इसके बारे में। ये मेरा मान लेते हैं कि माध्यम को अलग करने वाला एक रेखा है, ये मेरा सघन माध्यम होता है, ये मेरा विरल माध्यम होता है। तो इसे हम माध्यम 1 और माध्यम 2 भी कह सकते हैं। मतलब ऊपर वाला माध्यम अलग है, नीचे वाला माध्यम अलग है। माध्यम मतलब क्या बताया था मैंने बताया था कि ऊपर अगर वायु है तो नीचे पानी, या फिर ऊपर पानी है, I mean ऊपर वायु है तो नीचे कांच हो गया। मतलब इस तरह का मैंने कल डिस्कशन किया था काफ़ी डिटेल्स में, वीडियो को देखो होगे तो समझ में आ ही गया होगा। तो बाबू रे मैंने बताया कि आपतित किरण मतलब ये हम पहले बताए थे कि जब कोई किरण है ना आती है तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो क्या होती है, वो मुड़ जाती है। मैंने पहले प्रकाश का अपवर्तन होता है, उसे हम प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। ये आपतित किरण एवं अपवर्तित किरण, मतलब अपवर्तित क्या, ये क्या होता है, अपवर्तन के बाद क्या होता है, अपवर्तित किरण हो जाता है। तो ये मेरा हुआ अपवर्तित किरण। एंड आपतन तथा आपतन बिंदु, तो बाबू मैं पहले ही बताया था कि जहां जब प्रकाश आती है एक माध्यम से जिस पॉइंट पे पड़ती है उसे हम क्या कहते हैं, आपतन बिंदु कहते हैं। क्या कहते हैं, आपतन बिंदु। मतलब ये हुआ कि आपतन बिंदु ये मेरा क्या था, पहले बताया था, ये हम कल डिस्कशन किए थे। तो आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब, तो बाबू मैं कल बताया था कि इस पर अभिलंब डाल दो, बताया था ना ऐसे, जिसे हम लोग एन से इंडिकेट किए थे। तो आपतित किरण, अपवर्तित किरण और आपतन बिंदु पर डाला गया अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं, तीनों एक ही तल में होते हैं। वो मेरा प्रकाश के अपवर्तन का दूसरा नियम हो गया। क्लियर है? तो इस तरीके से आप दूसरे नियम को लिखिएगा, और जैसा कि मैंने पहले पहले नियम को बताया उस तरह से भी लिखिएगा, तो आपको एक नंबर भी नहीं कटेगा। क्लियर है? तो आप इस तरह से पहले दूसरे नियम को लिखिएगा। ये मैं आपको लिखिएगा एग्जाम में लिखिएगा जरूरी नहीं है, लेकिन मैं आपको सिर्फ बताने के लिए बताया था कि ये मेरा जो होता है ऊपर वाला पॉइंट ये सघन होता है, नीचे वाला क्या होता है विरल होता है। तो मैंने कल आपको माध्यम 1 और माध्यम 2 के अकॉर्डिंग समझाया था कि ये मान लेते हैं माध्यम 1 है और माध्यम ये 2 है। तो मैंने पहले ही बताया था कि इसके आप सघन माध्यम भी कह सकते हैं, इसे विरल माध्यम भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। देखिए डिपेंड आप पे करता है आप किस तरह का नॉलेज रखते हैं। बात ये होती है आपके पास किस तरह का नॉलेज है, किस तरह का पढ़ना चाहते हैं, किस तरह से आप याद रखना चाहते हैं, एज you wish, है ना, आपकी मर्जी। तो यही था मेरा प्रकाश का अपवर्तन, I mean प्रकाश के अपवर्तन के नियम के बारे में मुझे पढ़ाना था। ये मेरा हो गया आज कंप्लीट। ठीक है, तो अगले क्लास में देखेंगे हमें क्या लाना है। अदरवाइज आशा करता हूँ कि ये क्लास आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी, सारा चीज़ आप क्लियर हो गया होगा, एग्जाम में आएगा या फिर कुछ प्रॉब्लम हो ही होगी तो वो भी क्लियर हो गई होगी। क्लियर है? तो आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं हम अगले क्लास में। अभी तक चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लोगे ताकि हम अगला वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो मिलते हैं फिर अगले क्लास में, आज के लिए खुदा हाफिज़।